Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही डिलीशियस और झटपट बनने वाली पत्ता गोभी की सब्ज़ी। अगर आपको पत्ता गोभी की सब्ज़ी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें। तेल गरम हो गया है, अब हम इसमें जीरे डालेंगे। जीरे को गोल्डन ब्राउन होने देंगे और मैं इसमें दो से तीन हरी मिर्च मैंने काट के रखी हुई है वो डाल देंगे। हरी मिर्च को थोड़ा होने देंगे और उसके बाद मैं एक कटी हुई प्याज डाल दूँगी। प्याज को अच्छी तरह से मिलाएंगे और अब हम इस, इसे गोल्डन ब्राउन होने देंगे। जैसे ही यह गोल्डन ब्राउन हो रही है तब तक हम कुछ सूखे मसाले लेंगे एक कटोरी में और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर प्याज में मिक्स कर देंगे। अब हम इसे प्याज में मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छी तरह से प्याज में मिल गए हैं। अब हम इसे और चलाएंगे और आप देख सकते हैं मसाले ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम कटे हुए आलू डालेंगे। आलू को अच्छे से मिलाएंगे मसालों के साथ। और मैंने जो पत्ता गोभी काट कर रखा हुआ है अब हम पत्ता गोभी डालेंगे। पत्ता गोभी को भी आलू में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने पत्ता गोभी को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हम 10 मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे। अब हम खोलकर देखेंगे, सब्जी हमारी लगभग हो चुकी है। अभी हम इसे 5 मिनट और पकाएंगे। अब हमें इसे खोलकर पकाना है। आलू अभी हल्का सा कच्चा है, हम अभी इसे 5 मिनट और पकाएंगे। सब्जी बनकर तैयार है। ऊपर से हम इसे धनिया डालेंगे। गैस बंद करेंगे और अब हम सर्व करेंगे। हमारी पत्ता गोभी की सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें, यह बहुत ही टेस्टी लगती है और झटपट बनकर तैयार हो जाती है। Thanks for watching.